सबी दोस्तों को रजनी का प्यार भरा नमस्कार्ट दोस्तों सुबा के बज़े हैं साथ और मैं लंज की प्रिप्रेशन कर रही हूं क्योंकि आज इतनी सुबह सुबह इसलिए तयारी कर रही हूँ क्योंकि मुझे बाहर भी जाना है आज है सैटरडे और कल अनवेशा के एक्जाम लास था खतम हो गए थे तो आज मुझे उसके साथ में बाहर जाना है इसी करके घर के काफी सारे काम भी करने हैं वो करने के किये थे तो उनको ही मैं अभी उसके अंदर सामान रिफिल कर रही हूँ क्योंकि सुबह सुबह धूप में रख दिया था अर्ली मॉनिंग अभी बज गया है आट साड़े आट बजे का टाइम होगा तो मैंने लांच की प्रिपरेशन करने के बाद में यह जो भी सूख गया मैं सफाई घर की अब यह मेरे सारा ब्रेकफास्ट बगरा का काम निवट किया है तो अब मुझे बस म्यूजिक लगा दिया है और बहुत प्यारे-प्यारे से मैं गाने सुन रही हूं सुबह सुबह में हाँ एक बहुत ही बढ़िया सी चीज बनाई थी खांडवी तो यह भ बजगे होंके लगबग एक बज़े का टाइम होगा सफाई वगरा करके थोड़ा रेस्ट करके और उसके बाद में मैंने यहाँ पर आलू बॉयल किये थे आलू के अंदर कुछ मसाले डाले है आलू बॉयल करने के बाद में इसके अंदर मैंने डाले है औरीगैनो मिक्स हर् चावल का आटा इतनी सारी चीज़े डाल करके मैंने आलू को कदू कस कर लिया था और इनको अच्छे से सबको मैश कर लिया है उसके बाद में मैंने लिया है एक कटोरी में थोड़ा सा मस्टर्ड ओयल और लिये है कुछ एक प्लास्टिक की पॉलेथिन ली है और ली है एक छो अच्छे सारी चीजे लगभग आपके साथ कर रही हो जब से योट्यूब पर मैं विडियो से शेयर करती हूं अर्फिस सालों से बनारी हूं मुझे बहुत अच्छा लगता है हाला कि यह सारी चीज़े मार्केट में मिल जाती है लेकिन फिर भी क्या होता है ना मम्मी को हम बच्चोन में देखते थे मम्मी यह सारी चीज़े बनाती थी घर पर खुड़ अपने हाथों से और होली से एक महीने पहले तक इन सारी चीजों की तैयारी शुरू हो जाती थी तो वही चीजे हम अपने बच्चों को आगे मतब उनकी मेमरी में भी रहे इस करके मैं चाहें थोड़ा ही बनाऊं लेकिन बनाती जरूर हूँ एक शगन भी हो जाता है दूसरी चीज यह कि बच्चे जब इस तरह की अक्टिविटी घर में देखते ना उनको अच्छा फील होता है वो भी यह चीज सीखते है भले ही करे ना करे आने वाला टाइम कैसा रहेगा लेकिन फिर भी कि अगर हम किसी चीज को जैसे हमारे पेरेंस ने तो 100% किसी चीज को फॉलो किया हम 80% फॉलो कर रहे तो 50% तो हमारे बच्चे भी करेंगे ही यही सोच मान करके मैं इन चीजों को हर साल करती हूँ अगर आप भी मेरे सोच से एगरी करते हैं तो मुझे कॉमेंट बॉक्स में जरूर पताईएगा और हाँ काफी टाइम हो गया आप सबके रिप्लाई नहीं कर पा रही हो को सोच रही हो एक दिन आप सबके सामने ही आपके कॉमेंट का रिप्लाई करूंगी बातों बातों में ने बना लिया थोड़ी से पापर और थोड़ी से मेरे पास एक यलो के करीबण आलू भी पड़े थे तो उसके भी मैंने बाद में चिप्स बना दिये थे और उसके बाद में हम आ गए है मार्केट यह क्या दिखा रही हूं मैं आपको यह दिखा रही हूं मैं पॉट पूरी आप में से एक फ्रेंड ने मुझे बोला था कि पॉट पूरी का लिंक दे दिए तो मैं यहां लोकल मा पाटा चकी देखी तो मैंने थोड़ा सा शूट किया और मैं आई हूं 20 सेक्टर 20 सेक्टर में यह गुगमानी मंदिर है जहां पर हनुबान जी की इतनी बड़ी प्रतिपा है हमने मंदिर भी दर्शन किये और जैसे कि आपको बदाया सैटेड़ है मंदिर आने का वैसे तो क बहां पर भी हमने माथा ठेका यह लक्षमी नरायन मंदिर है और बहुत ही जादा खुबसूरत है यहां नौ देवियों की प्रतिमा है मैं अभी आगे दिखाते हूं आपको इस्पेशली आई थी मार्केट से डी आई वाई के लिए कुछ सामान लेने के लिए तो वो सामान मैंने ले लिया है और अभी घर जा करके आपको सारा सामान दिखाऊंगी क्या लिया है और काफी लेट हो गया है बिल्कुल रात हो गया है आने के बाद मैं बस जस्ट अभी बैठी हूँ आप सब को सामान दिखाने के लिए वैसा कुछ खास सामान नहीं लिया है जो यूजूली घर के सामान यूज होते न वही लिया है मैंने सोच चलो आपको दिखाई देती हूँ आज सुबह से न मेरी आँख ये वाली बहुत जादा रेड थी इतना दर्द था इत इस साइट से देखेंगे न अंदर के साइट से और आधी आँख पूरी लाल है सुबह तो पूरी ये वाली लाल थी ये तो जिन्दगी का हिस्सा है मैं आपको समान दिखाती हूँ मैंने क्या-क्या लिया एक बहुत इंट्रस्टिंग से चीज दिखाती हूँ और 20 सेक्टर में न काफी सारी चीजे बहुत सस्ती मिलती हैं तो अगर आप ट्राइ सिटी में हैं और चंडिगड आते हैं तो आप 20 सेक्टर से ये चीजे ट्राइ कर सकते हैं तो वहां पर जो भी पाकिंग का समान है अगर आप 20 सेक्टर में देखेंगे तो एक पूरी लाइन है 20 सेक्टर से 30 सेक्टर के बीच में जो पूरी मार्केट बनी वी है जहां पर मंदिर है मठ मंदिर है गुगमानी मंदिर है तो वो पूरी लाइन में सारा समान मिल जाता है आप जब भी जाएं तो वो वाली लाइन ज़रूर देखें मैं ये रंगोली के कलर लेकर के आई हूँ अब जाल तो एक ही लिया है पैकेट लेकिन ये क्यों लिया मैंने मैं आपको दिखाती है इसमें मिले हैं ये स्टेंसिल बहुत ही बढ़िया एक तो ये श्री और एक ये लक्षमी जी के पैड इस तरीके से ना इसमें होल किये हुए हैं जिसकी वज़े से आप आराम से पोर कर सकते हैं तो मुझे इस टाइब की चाहिए थी एक ये टूल भी मिल गया ये 200 का मिला है इसका प्राइस जो है 499 इसके उपर पड़ा है और अगर आप ओनलाइन से देखेंगे न तो ये आपको 499 का ही मिलेगा लेकिन ये उन्होंने मुझे 200 का दिया है इसमें अगर आप बड़ा वा जरूरत पड़ती है मैं खुदी लेकर के आती हूं अन्नेसेसरी अन्वांटेड तरीके से चीजों को स्टॉक करके रखना भी ज्यादा अच्छा नहीं होता तो एक ये लिया है मैंने टूथपिक आइवाई के लिए मैंने आपको बहुत पहले शेयर किया था कि मुझे एक दी आइवाई करना है उसके लिए मैंने त्रिशूल खरीदा था है न और उसी दी आइवाई के लिए आज मुझे वो चीज मिल गई देखे ये ब्रास की बेल है तो ये मैंने लिए है ये प्लेन टॉप शीट है बिलकुल सिंगल इसको फैबरिक बोल सकते हो आप वैसे तो ये टॉप शीट है पिंक कलर की मुझे एक बहुत ही अच्छा खुब सुरत सा बनाना है डाइनिंग टेबल का कवर चोकि पेंट करके मैं बनाने वाली हूं तो ये मुझे मिले 250 रुपीस की वैसे 650 का पूरा पेयर था इनका दो का लेकिन ये सिंगल केवल एक ही पीस पड़ावा था तो उन्होंने मुझे बोला तो 300 का था फिर मैंने उनसों थोड़ा सा रिक्वेस्ट किया मैंने का आपके पास सिंगल है आप पर बहुत कॉसली है मतब 50 रुपीस में इतने से फूल देते हैं वह भी फूल नहीं पतियां मिक्स हर्ब जो इटैलियन सीजनिंग होती है ये वो है और बहुत अच्छी होती है ये इतनी अगर हम पैकेट में उसमें लेते हैं बॉटल वाली जो आती है तो वह काफी महगी म हैं वह मैं घर पर ही मिला लूंगी लेकिन वाजरा घर पर नहीं होता है तो मैंने यह ले लिया सतनाजा करके बोला था लेकिन उनौन ने इसमें भाकी चीजे तो बहुत नाम के लिए अच्छा मंदिर का समान लेना था मुझे कुछ तो यह मैंने लिए हैं धूप दूप बत्ती यह हैं काफी सारी धूप बत्ती ली है और पूजा की बत्ती ली है यह ली है और ठाकुर्जी के इत्रे लिए है ठाने के लिए लिया है यह चीज यह एक किलो का पाकट आता है और वहां पर ना काफी सारा सामान ऐसा मिल जाता है जो कि होल सेल रेट पर मिलता है तो 20 सेक्टर में जो मार्केट है ना वहां से आप ले यह आइधिंक एक केजी का है और यह 480 का दिया मुझे की MRP से कम पर मिला है एक और यही नापकिन अगर हम रिटेल में लेते है तो 25-30 रूपीज का एक नापकिन देते हैं तो बस यह एक छोटी सी शॉपिंग थी जो मैंने आप सब के साथ में शेयर की आज का वीडियो इतना ही था दोस्तों उमीद करती हूँ आपने इंचॉई किया होता कुछ भ नए हैं तो सुब्सक्राइब कर लीजे इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए और मैं थख गई हूँ बहुत मैं आपसे जल्दी मिलूंगी एक नए और इंट्रस्टिंग वीडियो में तिल देन अपना ख्याल रखिये और मस्ते रहिए बाइ बाइ